दौसा जिले में 24 घंटे में कोरुना के आठ संदिक्द मरीज मिलने से चिकिस्था विभाग की चिंता बढ़ गई है इन संदिक्द मरीजों में एक नर्सिंग कर्मी और दुबई से आया वक्ति भी शामिल है जिने अस्पिताल के आइसूलेशन वार्ड में भर्ति किया किया है इस बीच कलेक्टर एसपी ने लोगों से अपील की है कि वो कहीं भी जादा संक्या में एक खटा ना हो हाला कि चिकिस्दा विभा के सामने सबसे बड़ी मुश्किल विदेश यात्रा से लोटे लोगों की है प्रशासन इनकी संक्या 21 होने का अनुमान जता रहा है लेकिन ये आकडा जादा भी हो सकता है इधर दुबई से लोटे रामलाल और उनके संपर्क में आये चार लोगों को जैपूर की मेडिकल टीम ने जाज के बाद होम आइसोलेशन की सला देकर घर भीज दिया है लोग स्टेज 3 की कागार पे हैं जो बताया जा रहा है कि एकडम से इसका फैलने की संभावना बहुत जादा है मैं यही अपील करना चाहूंगा जिले की तरफ से सभी नागरिकों से कि इसको तोड़ने का एगी तरीका है जो कि सभी सरकारों ने भारस सरकार ने राज सरकार ने वहीं बाद-बार दोर आई है तो Honorable CM साहाब ने भी हमको यही बुला है कल Honorable PM ने भी यही निर्देश दिये है अपील की है जनता से कि कि किसी रूप में भीड़वार वाली जगे से बचें धार्मिक आयोजन समाजे कायोजन अन्य कोई प्रयोजन घर से निकलने का यदि बहुत ही आवश्यक हो तभी निखलें की यह संपर्ख से फैलने वाली महावारी है और संपर्ख के अंदर भी ऐस रुक्षित रूप से हाथ बिला जा रहा है कि पुराने दोर गेट्स, ओफिस्यल गेट्स हैं या लुहे की गाडियां हैं सामान है इनको आप मजदूरों के जो हटवारे लगते हैं वहां भी और